हम लोग दिल्ली, हम लोग संघ लोक सेवा आयोग में जो कुछ प्रश्न पर चर्चा कर रहे हैं, जो विगत सालों में पूछे गए हैं, उन सारे प्रश्नों को हम लोग चर्चा कर रहे हैं। ऐसे तो प्राचीन भारत, मध्यकालीन भारत और आधुनिक भारत का क्लास समाप्त हो गया है, लेकिन हम कुछ और चर्चा कर रहे हैं। जैसे कि दिल्ली सल्तनत में, दिल्ली सल्तनत पर हम विचार कर रहे हैं और दिल्ली सल्तनत में जैसे चावल या रेशम, ये सभी वस्त्र, ये सभी जो चीज़ सामान थे दिल्ली सल्तनत के अंतर्गत, चावल हुआ, रेशम हुआ, ये सब जो है दिल्ली सल्तनत के अंतर्गत बंगाल में, फिर से सुन लीजिए, बंगाल का जो चावल था और रेशम था वो काफ़ी प्रसिद्ध था। और दिल्ली सल्तनत के समय में, दिल्ली सल्तनत के समय में बंगाल का चावल और रेशम काफ़ी इम्पोर्टेंट था। हम अभी जो चर्चा कर रहे हैं वो दिल्ली सल्तनत का अर्थव्यवस्था पर जो महत्वपूर्ण कुछ बिंदुओं पर विचार कर रहा है। दिल्ली सल्तनत की अर्थव्यवस्था पर कुछ महत्वपूर्ण बिंदुओं पर विचार कर रहा है। उसी में बंगाल और रेशम जो है, बंगाल चावल और रेशम बंगाल में सबसे ज़्यादा अच्छा उपजाया जाता था। एक चीनी यात्री थे महुआन, चीनी यात्री थे, उनका नाम महुआन। वो कहते हैं कि बंगाल में रेशम का कीड़ा जो है, उपजा, रेशम का कीड़ा लगाया जाता था ताकि रेशम पालन हो सके। जैसे बनारस का पगड़ी काफ़ी नामी था, बनारस का पगड़ी काफ़ी नामी था। सतगांव बंगाल में जगह है, वहाँ की रेशमी रजाई काफ़ी प्रसिद्ध है। बनारस का पगड़ी और बंगाल में एक जगह है सतगांव, वहाँ की रेशमी रजाई काफ़ी प्रसिद्ध है, सतगांव की रेशमी रजाई। आगरा का जो है नील काफ़ी इम्पोर्टेंट है और बनारस में सोना, चांदी और जरी का काम होता था। बनारस में सोना, चांदी और जरी का काम होता था, ये बनारस का इम्पोर्टेंट था। जैसे कि बहुत सारा सामान जो है वो निर्यात होता था, जैसे अन्न, लोहा, ये सब जो है सूती वस्त्र, हथियार, जड़ी बूटी, ये सब दिल्ली सल्तनत के अंतर्गत निर्यात किया जाता था बाहर। मसाला, शक्कर, शक्कर, नील, ये सारा सामान दिल्ली सल्तनत के अंतर्गत बाहर निर्यात किया जाता था। सबसे ज़्यादा सूती वस्त्र काफ़ी इंपॉर्टेंट था, जो निर्यात काफ़ी होता था सूती वस्त्र का। दिल्ली सल्तनत के अंतर्गत सबसे ज़्यादा निर्यात होता था विदेशों में, तो वो था सूती वस्त्र। बाबरनामा जो मुगल बादशाह बाबर ने लिखा है, संस्मरण है, उसमें उन्होंने भारत के रेशम सूती वस्त्र, वाइट सूती वस्त्र का काफ़ी प्रशंसा किया, मतलब उजला सूती वस्त्र का बाबरनामा में काफ़ी प्रशंसा है, मुगल बादशाह बाबर ने किया है।
जब दिल्ली सल्तनत के शासक शासन करना शुरू किए भारत में, तो वो अब हुआ कि उनकी अर्थव्यवस्था का जो वित्तीय सिद्धांत है वो कहाँ से लिया जाए। जब दिल्ली सल्तनत के राजाओं ने शासन करना शुरू किया तो अर्थव्यवस्था का जो वित्तीय सिद्धांत कहाँ से लिया जाए, तो इन्होंने लिया हनफी विचारधारा। इनका जो वित्तीय दिल्ली सल्तनत के शासकों का जो वित्तीय विचारधारा है वह हनफी विचारधारा है, ठीक, हनफी विचारधारा है। और इस, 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 इसी, इसी यही जो था, मतलब मुगल दिल्ली सल्तनत के शासकों का जो वित्तीय सिद्धांत था वह हनफी विचारधारा पर आधारित था। हनफी विचारधारा गजनवी, मोहम्मद गजनवी जब आक्रमण किया था, चाहे शासन किया था मध्य एशिया में, तो उस समय हनफी विचारधारा काफ़ी पॉपुलर हुआ था। और इसी समय हनफी विचारधारा में ही या गजनवी विचारधारा, गजनवी ने जब इसको मजबूत किया तो टैक्स को दो प्रकार का टैक्स बनाया, धर्म, धर्म कर, धार्मिक कर और धर्मनिरपेक्ष कर। मतलब हनफी विचारधारा के अंतर्गत दो प्रकार के कर बनाए गए, एक धार्मिक कर और एक धर्मनिरपेक्ष कर। बगदाद का रहने वाला था अबू याकूद, बगदाद का रहने वाला था या अबू याकूद, उसने किताब उल खराज लिखा, किताब उल खराज लिखा। और इस किताब उल खराज में उसने जो है हनफी विचारधारा या कर व्यवस्था को विस्तृत वर्णन किया है अबू याकूद ने। जब दिल्ली सल्तनत के शासक सबसे पहले अगर देखिएगा तो अपना जो राजस्व विचारधारा है, रेवेन्यू सिस्टम है, वो सबसे पहले उन्होंने पंजाब में ही लागू किया। कारण यह था कि पंजाब सबसे पहले पंजाब ही जीते थे, या मोहम्मद गोरी हो, कुतुबुद्दीन ऐबक हो, ये सभी पहले पंजाब को ही जीते थे, जो प्रारंभिक तुर्क शासक थे। तो यहाँ पर जो है सबसे पहले जो हनफी विचारधारा लागू हुई वह आपको पंजाब में ही लागू हुआ, ठीक। उसके बाद जजिया जो है, जजिया जजिया जो है, जो आरंभिक तुर्क शासक थे वो जो है भू राजस्व के साथ ही लेते थे। भू राजस्व और जजिया दोनों मिलाते मिला के थे। जजिया के बारे में मैंने कहा था कि जजिया एक ऐसा कर था जो गैर मुसलमानों, गैर हिंदुओं से, गैर मुसलमानों से लिया जाता था और यह जो है सुरक्षा के बदले में लिया जाता था। तो ये पहले जो दिल्ली सल्तनत के शासक आए तो उन लोगों ने खराज को, सॉरी जजिया को भू राजस्व के साथ ही लेना शुरू किया। और ये इससे जो थे कौन कौन मुक्त थे, तो जैसे महिलाओं से जजिया नहीं लिया जाता था, बच्चे से जजिया नहीं लिया जाता था, पुजारी से नहीं लिया जाता था, भिखमंगा से नहीं लिया जाता था, विकलांग से नहीं लिया जाता था। लेकिन आ, ये सब जो है इन लोगों से ये नहीं लिया जाता था। लेकिन फिरोज शाह तुगलक ने क्या किया कि दिल्ली सल्तनत का शासक फिरोज शाह तुगलक था, उसने क्या किया, ब्राह्मण पर जजिया कर लगा दिया। तो दिल्ली सल्तनत के में फिरोज शाह तुगलक पहला शासक था जो ब्राह्मणों से भी जजिया कर वसूला था। इसने एक ब्राह्मण को जला भी दिया था, जिंदा जला भी दिया था फिरोज शाह तुगलक ने।
तो खैर उसके पीछे था उसका राजनीतिक सोच था, व्यवस्था था, क्योंकि वह हिंदू टर्न्ड मुसलमान था, इसलिए उसने ऐसा किया था कि मुसलमानों को दिखाना चाहता था कि मैं एक सच्चा मुसलमान हूँ। देखिए, जो धर्म परिवर्तित होता है ना, वो ज़्यादा कट्टर होता है, क्योंकि उसको शो करना पड़ता है कि हम इस्लाम के लिए काम कर रहे हैं। इस हमेशा याद रखिएगा इस साइकोलॉजी को। एक अच्छा, अब एक मोहम्मद गोरी जब आया, दिल्ली सल्तनत का जो आप कह सकते हैं फाउंडर जो था मोहम्मद गोरी, तो उसने भारत में इक्ता व्यवस्था लागू किया और इक्ता व्यवस्था को संगठित करने वाला कौन था? तो इल्तुतमिश था। इस बात को याद रखिएगा। सबसे पहले भारत में मोहम्मद गोरी ने ही इक्ता प्रथा लागू किया था, लेकिन इक्ता प्रथा को सुसंगठित करने वाला कोई शासक था तो वह था इल्तुतमिश था। इक्ता जो है एक भूखंड होता था। इक्ता एक अरबी शब्द है और इक्ता या इक्ता एक अरबी शब्द है और इसका अर्थ होता है एक भूमिखंड जो सैनिकों को उसके वेतन के बदले में या राजस्व के रूप में दे दिया जाता था। यही था इक्ता। बलबन ने क्या किया, 1279 में एक ख्वाजा नामक अधिकारी का नियुक्ति कर दिया और इन इक्तादारों पर वह नियंत्रण रखता था कि ये फालतू जो है पैसा जो है इधर से उधर तो नहीं करते हैं। होता यह था कि इक्तादार लोग क्या करते थे, इक्तादार को था कि जो प्रांत या इक्ता से जो आय होता था वो अपना खर्च रख के और बाकी खर्च जो है, बाकी जो पैसा है, बचा हुआ पैसा, वो सीधे केंद्र को भेज देते थे, जिसको फवाजिल कहते थे, जिसको फवाजिल कहते थे। फवाजिल का अर्थ हुआ कि वैसा रकम जो इक्तादार अपने इक्ता से वसूलता था और अपने खर्च को रख के बाकी जो है वो केंद्रीय कोषागार में जमा करता था, उस रकम को फवाजिल कहते थे। तो ये लोग जो इक्तादार लोग थे ये काफ़ी हेर फेर करते थे, उसमें रकम ठीक निश्चय नहीं भेजते थे। तो बलबन ने इक्तादार को क्या किया कि इसको वंश, पहले इक्तादार के पद को वंशानुगत हटा दिया कि अब इक्तादार कभी भी वंशानुगत नहीं होगा, और इसको हस्तांत मतलब हस्तांतरणीय भी जो है नहीं होगा। यह यह बलबन ने नियम बनाया और इक्तादार पर नियंत्रण करने के लिए बलबन ने 1279 में ख्वाजा नामक अधिकारी का नियुक्ति कर दिया कि ख्वाजा जो है इक्तादार पर वित्तीय नियंत्रण रख सके, हेरफेर नहीं कर सके। अलाउद्दीन खिलजी और मोहम्मद बिन तुगलक दोनों शासकों ने भूमि का माप कराया था और फिर जो है टैक्स वसूला था, भूमि पर कर वसूला था। यह ध्यान में रखिएगा। और मोहम्मद बिन तुगलक ने क्या किया, जो मुक्ता होता था या इक्तादार होता था उससे भू राजस्व का वसूलने का अधिकार छीन लिया और एक ऐसा अधिकारी वली उल खराज नामक अधिकारी का नियुक्ति किया और वली उल खराज ही जो है एमबीटी का भू राजस्व वसूलता था। ये बहुत बड़ा सुधार कर दिया था इसने। लेकिन जब फिर से जो है M B F S T Firoz Shah Tughlaq शासक बना तो उसने जो है इक्ता को वंशानुगत बना दिया, हस्तांतरणीय भी बना दिया और सैन्य शासक, सैन्य जो सैनिक होते थे उनको भी इक्ता देना शुरू कर दिया।
फिरोज शाह तुगलक ने सिंचाई कर वसूला, जो सिंचित भूमि के उत्पादन का एक बटा दस होता था। इस सिंचाई कर को हक ए सर्व कहा जाता था, हक ए सर्व कहा जाता था। उसके बाद फिरोज शाह तुगलक ने बहुत सारे नहर का निर्माण कराया था, जैसे राजवाही नहर, उल्लू खानी नहर, ये सब का इसने निर्माण कराया था। फिरोज शाह तुगलक ने 1200 बाग का बगीचा का निर्माण कराया था, जिसमें व्यावसायिक खेती होती थी, अंगूर की खेती, ये सब होता था। मोहम्मद बिन तुगलक ने जो है एक काम किया था, पूरे साम्राज्य में एक ही राजस्व व्यवस्था लागू कर दिया था। मोहम्मद बिन तुगलक ने जो द्वाब में लागू था राजस्व व्यवस्था, उस राजस्व व्यवस्था को पूरे राज्य में ही लागू कर दिया था। ठीक, पूरे राज्य में जो है वो राजस्व व्यवस्था को लागू कर दिया। फिर से सुन लीजिए, मोहम्मद बिन तुगलक ने क्या किया था कि जो द्वाब क्षेत्र में, द्वाब का अर्थ हुआ गंगा यमुना का द्वाब, दिल्ली से लेकर जो इलाहाबाद तक का क्षेत्र था, वहाँ जो रेवेन्यू सिस्टम था, उसी रेवेन्यू सिस्टम को मोहम्मद बिन तुगलक ने सारे साम्राज्य में लागू कर दिया। मोहम्मद बिन तुगलक ने किसानों को जो है सोनधर दिया या तकावी दिया, किसानों को ऋण दिया। सोन किसानों को जो मोहम्मद तुगलक मोहम्मद बिन तुगलक ने किसानों को जो ऋण दिया उसको सोनधर या तकावी कहा जाता है कि आप अपना जो है उस ऋण से हल, बीज वगैरह खरीद के खेती को अच्छा ढंग से करें। मोहम्मद बिन तुगलक ने संपूर्ण राज्य की आय का लेखा जोखा तय करवाया और तीन वर्ष के लिए अन्वेषण कृषि फॉर्म खोला था। तीन वर्ष के लिए अन्वेषण कृषि फॉर्म खोला था, कृषि फॉर्म। तो मोहम्मद बिन तुगलक काफ़ी प्रगतिशील शासक था। अन्वेषण कृषि फॉर्म का यह था कि वहाँ पर नए नए खेती को प्रोत्साहन दिया जाए, तो यह मोहम्मद बिन तुगलक ने उस काम को उसी समय कर लिया था। जब लोदी सत्ता में आए तो लोदी शासक ने क्या किया, अफगानों को ज़्यादा से ज़्यादा इक्ता भूमि देना शुरू कर दिया। तो इससे क्या हुआ, खालसा भूमि कम हो गया, खालसा भूमि कम हो गया। सिकंदर लोदी ने क्या किया कि जो अबवाब कर होता था उस सबको समाप्त कर दिया, मतलब अतिरिक्त कर, अबवाब का अर्थ हुआ अतिरिक्त कर, अबवाब का अर्थ क्या हुआ अतिरिक्त कर, उसको समाप्त कर दिया। और गज सिकंदरी जो है भूमि का माप के लिए सिकंदर लोदी ने लागू कर दिया। भूमि की माप के लिए एक पैमाना गज सिकंदरी उसने लागू कर दिया। और इब्राहिम लोदी ने क्या किया कि लगान जो है वो अनाज से भी, मतलब भू लगान जो है अनाज के रूप में भी जमा कर सकते थे। तो यह जो है दिल्ली सल्तनत के शासकों का अर्थव्यवस्था संबंधित कुछ महत्वपूर्ण मुद्दों पर मैंने चर्चा किया कि इब्राहिम लोदी ने अनाज के रूप में भी कर लेना शुरू कर दिया। ठीक है, अब अगले नेक्स्ट वीडियो में हम और भी आपको कुछ दिल्ली सल्तनत के अंतर्गत कुछ बिंदुओं पर चर्चा करेंगे। धन्यवाद।